दतिया जिले के अनुभाग भांडेर के विकास कार्य को लेकर भांडेर एसडीएम अरविंद माहौर निरंतर प्रयासरत बने हुए हैं। विभागीय लापरवाही को लेकर निरंतर कार्रवाई की जा रही है।
विभागीय लापरवाही को लेकर निरंतर कार्रवाई की जा रही है, जिसके चलते मंगलवार को भांडेर नगर परिषद का अचानक निरीक्षण किया गया। इस निरीक्षण के दौरान लापरवाही कर्मचारी एवं बिना सूचना दिए गए गायब कर्मचारियों के खिलाफ तुरंत नोटिस कार्रवाई को अंजाम दिया गया। इस दौरान एसडीएम अरविंद महार ने भांडेर के विकास को लेकर स्पष्ट कर दिया कि लापरवाह कर्मचारियों को नहीं बख्शा जाएगा। भांडेर के विकास के लिए पार्क, तालाबों का निर्माण, यातायात की व्यवस्था, सब्जी मंडी का सही से लगना, वृद्ध लोगों के लिए पार्क की व्यवस्था, स्वच्छ भांडेर एवं स्वच्छता को लेकर नगर परिषद कर्मचारियों से वार्तालाप की गई। साथ ही भांडेर जन समस्याओं के लिए दूरभाष क्रमांक के माध्यम से सुझाव के लिए भी जागरूक किया गया। BCN NEWS के लिए दतिया से लोकेश मिश्रा की रिपोर्ट।
दतिया जिले के इंदरगढ़ तहसील के ग्राम दबेरा में ना जाने कब से नकली घी बनाने की अवैध फैक्ट्री चल रही थी, जिस पर प्रशासन की नजर पड़ी।
सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार एसडीएम अनुराग निगवाल, खाद्य सुरक्षा अधिकारी दिनेश नीम के नेतृत्व में मुखबिर की सूचना पर ग्राम दबेरा स्थित राम बाबू पटसरिया के घर पर छापामार कार्रवाई के दौरान नकली घी एवं घी बनाने के उपक्रम जब्त कर लिए गए। जब्त किए गए घी की अनुमानित कीमत 6 लाख रुपए से ऊपर आकी गई। इस कार्रवाई को लेकर सवाल खड़ा होता है कि अधिकारियों की नाक के नीचे इस प्रकार की कार्यशैली का होना शासन की कार्यशैली पर प्रश्न खड़े करता है। आखिर किस प्रकार इन माफियाओं के हौसले इतने बुलंद होते हैं कि इस प्रकार के कृत्य करने लगते हैं। क्या प्रशासन और इन अपराधियों के बीच समझौते के अनुसार ऐसी गतिविधियां होती रहती है जो जांच का विषय है। इस कार्रवाई में महत्वपूर्ण भूमिका सेवड़ा एसडीएम अनुराग निगवाल, इंदरगढ़ तहसीलदार सुनील भदौरिया, नायब तहसीलदार दीपक यादव एवं इंदरगढ़ थाना प्रभारी की रही। BCN NEWS के लिए इंदरगढ़ ग्राम दबेरा से लोकेश मिश्रा की रिपोर्ट।